Hello friends, welcome to the Studio Kitchen. Hope you all are good and safe. Friends, आज मैं बना रही हूँ instant breakfast रेसिपी जिसका नाम है goli idli. इसमें कोई soaking, fermentation, इनो, soda किसी चीज़ की भी ज़रूरत नहीं है। तो शुरू करते हैं। इसके लिए मैंने दो कप पानी उबालने रखा है। उसमें मैंने ऐड करा है हाफ़ टी स्पून नमक। जिस कप से हम पानी का नाप लेंगे उसी कप से हमें चावल का आटा rice flour का भी नाप लेना है फ्रेंड्स। तो दो कप हमने पानी लिया है और दो कप चावल का आटा मैंने एक परात में निकाल के रखा है। अब इसमें मैं एक टीस्पून oil ऐड कर दूंगी पानी में। पानी को boil कर लेना है ताकि नमक और oil इसमें डिज़ोल्व हो जाए। पानी एकदम गर्म हो जाए उसके बाद हम फ्लेम ऑफ कर देंगे और इस गर्म पानी को हमें डाल देना है चावल के आटे में। या तो आप किसी परात में इसे ऐड कर दें या आटा आप सीधे पैन में भी ऐड कर सकते हैं। तो मैं परात में ही ऐड करूँगी। पानी में हम हाथ नहीं लगाएंगे क्योंकि ये एकदम उबलता हुआ पानी है। तो चम्मच की हेल्प से हम पानी को अच्छे से आटे के साथ मिक्स कर लेंगे फ्रेंड्स। बहुत बार हम कंफ्यूज हो जाते हैं कि breakfast में क्या अच्छा बनाएं जो बच्चों को भी पसंद आए और साथ ही वो हेल्दी भी हो। तो उसमें आप इस idli को ज़रूर ट्राई कर सकते हैं फ्रेंड्स। चम्मच की हेल्प से अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे आटे में पानी को और जैसे ही थोड़ा सा आटा कम गर्म हो जाए उसके बाद हम इसे हाथ से मसल के गूंद लेंगे फ्रेंड्स। एकदम गर्म में हमें हाथ डालना नहीं है, नहीं तो हमारा हाथ जल भी सकता है। इसके बाद हमें किसी पानी की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, इतना पानी सफिशिएंट है आटा गूंदने के लिए। एक soft dough बन जाएगा इतने पानी से ही हमारा। तो अच्छे से हम इसे मसल के जैसे हम नॉर्मल आटा गूंदते हैं उसी तरह से इसे गूंद लेना है। आटा गूंद गया है हमारा। थोड़ा सा मैंने half teaspoon oil add किया है और इसे अच्छे से मसल लूँगी मैं। goli idli का आटा हमारा बनके रेडी हो गया है फ्रेंड्स। अब इससे हमें छोटी-छोटी बॉल्स रेडी करनी है। थोड़े से आटे को लेकर हम लंबा लॉग शेप में रोल कर लेंगे ताकि हम एक ही साइज़ की बॉल्स बना सकें इस तरीके से, और छोटे-छोटे पेड़े इसके निकाल लेंगे फ्रेंड्स ताकि सभी का साइज़ सिमिलर आए। तो इस तरीके से हमें सारी बॉल्स बना के रेडी कर लेनी है फ्रेंड्स। इसे हमें स्टीमर में steam करना है, तो मैं idli steamer में ही इसे steam करूँगी। तो उसे भी हम गैस पर रख लेते हैं ताकि तब तक हमारा पानी भी boil हो जाए। और फटाफट से सभी बॉल्स को रोल कर लेते हैं।
आधे आटे की बॉल्स मैंने रोल कर ली है। अब हम इसको steam करते हैं। स्टीमिंग के लिए पहले हम idli प्लेट को ग्रीस कर लेंगे। आप जिस भी प्लेट में इसे steam करेंगे उसे ग्रीस कर लीजिए। कोई भी ऑयल लगा सकते हैं आप। और इसमें मैं प्लेस कर दूंगी अपने idli बॉल्स। इस हो गया है हमारा idli स्टैंड। अब बॉल्स को हम प्लेस कर देंगे और इन्हें steam करना है हमें 15 मिनट के लिए medium flame पे। स्टार्टिंग में पाँच मिनट हम इसे high flame पे steam करेंगे और फिर 10 मिनट medium flame पे। 15 मिनट में ये अच्छे से पक जाएगी idli. अब हम इसे तड़का लगाने की तैयारी करते हैं फ्रेंड्स। goli idli फर्स्ट लॉट की हमारी रेडी हो गई है, उसे हम निकाल लेंगे एक प्लेट में और दूसरा डाल देंगे steam होने के लिए। तब तक हम करते हैं तड़के की तैयारी। तड़के के लिए मैंने लिया है एक छोटा प्याज बारीक कटा हुआ, दो इंच अदरक का टुकड़ा, थोड़ी सी हरी धनिया की पत्तियाँ, एक हरी मिर्च बारीक कटी हुई और एक टीस्पून उड़द दाल और एक टीस्पून चना दाल और कुछ कड़ी पत्ते की पत्तियाँ जो मैंने बीच से तोड़ ली हैं। साथ ही जो अपने नॉर्मल मसाले हैं, राई, jeera, hing, methi दाना, वो भी जाएंगे। पैन गरम हो गया है, इसमें मैंने दो टेबलस्पून तेल ऐड कर लिया है। तेल गरम होने देंगे, फिर हम इसमें ऐड करेंगे आधी टीस्पून methi दाना, दो टीस्पून राई के दाने, ये मसाले दाने की चम्मच का नाप है फ्रेंड्स, और एक टीस्पून jeera ऐड कर देंगे। अब मैंने इसमें half teaspoon hing ऐड कर दिया है। उसके बाद ये जो दाल हमने धो के रखी है इसे डाल लेंगे और इसे भूनेंगे। इसे आप नॉर्मल तड़का मार के बिना sambhar powder के तड़के के भी खा सकते हैं फ्रेंड्स। प्लेन idli बनेगी और जो मैं sambhar powder डाल के इसे सांभर फ्लेवर बना रही हूँ तो उस तरीके से भी आप बना सकते हैं। आप चाहें तो दाल को सूखे कपड़े से भी पोंछ सकते हैं, मैंने धो के ली है। एक मिनट दाल को भून लेंगे, उसके बाद ऐड कर देंगे कड़ी पत्ता। कड़ी पत्ता डाल के इसे 10 से 20 सेकंड भून लेंगे, फिर ऐड करेंगे इसमें बारीक कटी हुई मिर्च और प्याज। प्याज डाल के इसे थोड़ी देर हम पकाएंगे, इसे हल्का ब्राउन कलर होने तक पकाना है फ्रेंड्स। प्याज हमारा ट्रांसलूसेंट हो गया है। अब इसमें मैं ऐड कर दूंगी एक टेबलस्पून butter. Butter से खाने का स्वाद बढ़ जाता है फ्रेंड्स।
अब butter के साथ प्याज को हम भून लेंगे अच्छी तरह से। साथ ही हम ऐड करेंगे इसमें grated ginger और बाकी के सूखे मसाले। एक टीस्पून नमक ऐड किया है, नमक आप स्वाद अनुसार ऐड करें। एक टीस्पून मैंने हल्दी पाउडर ऐड कर दिया है। अगर idli वाइट कलर में चाहिए तो सभी मसाले स्किप करके सिर्फ नमक डाल के idli को हम सौते कर लेंगे फ्रेंड्स। अब ऐड कर दिया है मैंने दो टीस्पून धनिया पाउडर और सभी मसालों को हम भून लेंगे। 10 से 20 सेकेंड हम मसालों को भून लेंगे, फिर ऐड करेंगे goli idli और उन्हें भी हम अच्छे से मसालों के साथ कोट कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं idli का कलर वाइट से अब येलो हो गया है फ्रेंड्स। अगर आपने इसमें हल्दी और बाकी मसाले धनिया पाउडर स्किप करेंगे तो ये प्लेन वाइट रहेगी। कढ़ाई को टॉस करके हम सारी idli को मिक्स कर लेंगे अच्छी तरह से और इसे पाँच मिनट तक ढक के पकाएंगे मसालों के साथ। पाँच मिनट बाद इसे मिक्स कर लेंगे और इसमें हम ऐड कर देंगे अब अपना सांबर मसाला। तीन छोटी टीस्पून सांबर मसाला ऐड कर लूँगी और इसको अच्छे से हम मिक्स कर देंगे। थोड़ा करछी से हिलाएंगे और थोड़ा सा कढ़ाई को टॉस कर लेंगे। सांबर मसाला अच्छे से मिक्स करके इसे हम पाँच मिनट के लिए और सेकेंगे ढककर और रेडी हो जाएगी हमारी goli idli गोली की स्पीड से, बिना किसी fermentation और soaking के। इसको आप नारियल की चटनी या ऑनियन टमाटो की चटनी के साथ एंजॉय कर सकते हैं फ्रेंड्स, या कोई और चटनी जो आपको पसंद है उसके साथ इसे एंजॉय कर सकते हैं। तो सुबह के नाश्ते का या शाम के नाश्ते का एक रेसिपी और ऐड हो गई फ्रेंड्स आपके मेन्यू में। तो कैसी लगी फ्रेंड्स आपको आज की ये रेसिपी बताइएगा ज़रूर और बनाइएगा भी ज़रूर। लग रही है ना एकदम लाजवाब फ्रेंड्स, दिखने में भी एकदम सुंदर और खाने में भी वैसी ही टेस्टी है ये। गार्निश कर लेंगे इसे हरे धनिए की पत्तियों के साथ और फ्रेश कोकोनट अगर आपके पास है तो उसे ग्रेट करके भी आप इसे गार्निश कर सकते हैं फ्रेंड्स। तो मिलते हैं फ्रेंड्स अगली वीडियो में किसी नई रेसिपी के साथ। Till then thank you for watching my video. Please do like, share and subscribe my channel and hit the bell icon for further notification from my channel. Thank you friends.